हाई आप देख रहे हैं मायपूरी कट मैं हूँ आपके साथ श्रिष्टी और स्वागत है आपका मायपूरी रीजिनल पर जहां हम आप तक सिर्व बोल्योडी नहीं बलकि पंजाबी साथ और भोचपूरी सिनमा यानि की पूरी इंडियन सिनमा की सारी अपडेट्स पहुँचाते हैं समान्था रूथ प्रभू जल्दी सिटिडिल के हिंदी वर्जिन में नज़र आने वाली है इस बीच प्रियांका चोप्रा स्टार अर इस वेब सीरीज का इंग्लिश वर्जिन पहले से ही तहल का मचा रहा है इस वर्जिन में प्रियांका चोप्रा के ओन स्क्रीन फादर की डबिंग वरुन धवन ने की है जिसके बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि इस वेब सीरीज के हिंदी बोर्जन में समान्था रूथ प्रभू और वरुन्धवन प्रियांका चोप्रा के पेरंस का किरदार नभाते दिख सकते हैं ये एक प्रीकुल हो सकता है सारा लिखान इंदनो अपनी अपकमिंग फिल्म जराहत के जरबचके को लेकर सुर्ख्यों में बड़ी हुई है इस फिल्म में वो विकी कौशल संग पहली बार स्क्रीन शेर करती नजर आएंगी पीते दुनों सारा लिखान अपने कोस्टार विकी कोशल के साथ लखनों पहुंची थी इसके बाद अब हाल इने सारा का एक नया वीडियो सामने आया है जिसमें वो जैन के महकाल मंदर में दर्शन करने के लिए पहुंची वो इस दौरान भस्म और आर्ती में भी शामिल हुई समान्था रूत प्रभू वेब सीरी से टिडिल को लेकर काफी चर्चा में है अब इन सब के बाद समान्था का नाम एक हॉलिवूट फिल्म से भी जोड़ा जा रहा है हॉलिवूट की इस फिल्म में समान्था एक खास रोल में नज़र आएंगी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक समान्था की हॉलिवूट फिल्म चैन्नाई स्टोरी की जल्द ही शूटिंग शुरू होने वाली है रिपोर्ट्स में बताया गया है कि समयान्ता रूत प्रभू वेब सीरी सेटिडल की शूटिंग खत्म करने के बाद हॉल्वूट की फिल्म की शूटिंग करेंगी अप्रिया प्रगाश फेरी ने हाल ही में इंस्ट्रिया पर अपनी लेटिस पस्मीर शेयर की जिसमें आक्ट्रस कौलिटी टाइम स्पैंट कर रहे है यह तिस्मीरे आते हीं इंस्टेर्म पर वायरल हो गई पंजाबी फिल्म फ्रेंचाइजी कैरी ओन जट्टा 3 का ट्रेलर फाइनली रिलीज हो गया है ट्रेलर देखकर ये जरूर साफ हो गया है कि जहां पहली दो फिल्में पंजाब में सेट थी तो वहीं ये तीसरी फिल्म लंडन में बेस्ट है हेल्म बाइ समीर कांग, इस फिल्म में गीपी ग्रेवा, सोनम बाजवा, बिन्नु दिलो और गुर्प्रीव गुगी समेट बहुत सारे आक्टर्स नजर आएंगे और आपको ये भी बता दें कि फिल्म 29 जून को रिलीस के लिए बिल्कुल तयार है आक्टर और सांसर्ध रवी किशन ने भोजपूरी से लेकर बॉलिवूद तक सैक्रो फिल्मों में काम किया है, एक खास बाचीत में उन्होंने बताया कि उनका गोरखपूर में एक फिल्म सेटी बनाने का सपना है उन्होंने कहा कि वो 151 कर में एक Film City बनाने का प्लान कर रहे हैं जो एक Regional Film City होगी उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें गोरगपुर में काम करके काफी खुशी होती है भुचपुरी आक्ट्रिस अक्षरा सिंग हमेशा लाइम लाइंग लाइट में रहती है अक्ट्रिस अपने गानों और फिल्मों की वज़े से तो पॉपिलर है ही लेकिन साथ ही उनका स्टाइलिश अंदाज भी फांस को काफी पसंद आता है अक्ट्रिस ने रिसेंटल इंस्टेड्राम पर एक वीडियो शेयर किया है जहां वो ब्राइडल अफ्तार में नजर आ रही है और काफी खुबसूरत लग रही है आज मैं पूरी रिजनल में बस इतना ही आगे कि सिनमा से जुड़ी हर अपडेट के लिए इसके साथ अगर वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो आर चानल